हाई गाईज, वेलकम बैक तो मैरी चानल, मैं हुजुरों और मेरी चानल के फिरसे एक बड़ा पुस्वागत है तो आज मैं आप लोग के लिए एक मैजिक टी लेकर आएंगों और ये टी इतनी एफेक्टिव है कि आपके पे底 नहीं की पाँपेड को तो दूरुस अन्हें रखे की साथ मेंआपके चर्दी को ढूं ढूं में बाठ करेंगी मतब जो उंबर उबर दिखती है उसे तो फटा फट मैंट करेंगी लिए जो ंजके ए भी हुआफी चर्दी है मतब नेरस्ट शॉप में यह दोनों चीज़े मिलेगी और वह भी मुमार तु 10-20 में चीज मिल जाएगी और इसकी टीप पीने से आपर डायबेटिक बहुत कंट्रोल में लहेगा और पें खुईता से क्लीम होगा इवन जिनको यूरिन इंफेक्शन बार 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 होता है वह के लिए भी यह बेस्टी है इस चीज़ो दिमान रखिएगा और कैसे लेना है कब लेना है यह मैं वीडियो में बनाऊंगी और वीडियो अच्छा लगी है तो लाइक ज़रू करिए लो कि कि आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही माइने रखता है और लाइक का कोई भी पैसा नहीं है तो यह चीजमा सोचेगा कि आपके लाइक से मुझे पैसे दोते हैं और इसके बाद आपको चाहिए यहाँ पे पांच तेज पत्ता जो आप प्लाव में डालने के लिए बनाते हैं सारी चीजे और इन पांच तेज पत्ता को आपको इसमें डाल देना है दॉसके बाद आपको इसमें डालना है दो इसमें डालना है दो स्टिक डालचीनी की पाउडर मत दाल लिए यह ज़िज आपको प्रा रखना है यह दोनों चीजों को डालने के लगवा 5 मिलर तक आपको इसे ऐसे ही वाय करना है दीनी आज पर दालचीनी और तेजपता की जो चाय है वो आपके पाचन को बहतर बनाने और गैस की समस्था से निजात दिलाने के अलावा तेजपता और दालचीनी से बनी हुई चाय बहुत ही आराम दायक होती है और यह आपको इस स्कैनिंग से बशने में भी मदद करती है और मैं अगर कह यह एक नेचुरल टी आपके स्वास के लिए पाइदे मन और दो सांदार चीजों से मिलकर बनी है और मतलच की कैसे लेना है वो सारी चीज़े मैं अभी आपको बताऊंगी लेकिन एक चीज़ धिहान रखेगा कि जितनी तेजपता की मात्रा मैंने बताई है उतना ही और यह आपके पार्चन और स्वास के लिए भी बहुती फाइदे मन चाहे है इससे आपको बहुती प्रेशनस फील होगी यानि की बहुती ज़्यादा तरो ताजा फील करेंगे जब आप इसे पीएंगे अब बहुत से ऐसे कम लोग हैं जिन्होंने लॉरल टी के बारे में सुना है लॉरल टी बही पेड़ा जिसे हमें तेजपत्ता नलता है या एक साथ सदा बहार पौदा होता है और उसमें कई तरह के ऐसे मेडिसेन गोल होते हैं जो हमारी आयरवेदा में हमारे अलो पैत में म असर और शद्य गुड़ों से भरपूर है असर पर जो ये टी है ये आपके हर तरह से बैनेफेट करेगा आपको यूरिन इंफेक्शन नहीं होने देगा आपका डायबेटिक कंट्रोल रहेगा और बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं जिनसे मिलकर आप एक स्वस्त जीवन पाओ मेरे बस्तर नहीं है तो ये टी इस पेशली उन लोगों के लिए भी है जो रोज रोज ही छल्यों से निजात पाने साती है तो आपको क्या करना है जब ये पक जाये पांच मिनट बाद आपको गया दीरी करके इसे ऐसे ही पकाना है धंड़ना होने के बाद इसे आपको किसी पाद की भी बोटल में भरके फ्रिज में रख लेना है तो आपको सुवे खाली एक कॉप लेना है तो लेने का भी धंग मैंने बता दिया है और इसका एपक आपको एक हटे में ही भी उखाई देने लगगगा और जैसा भी हो जो बी रिलेंटेड कोशन हो मुझे जरूर और आपको इसे एक कप में लेके पी लेना है तो टी रेडी है और आगे मैं क्या दिखाऊ हूँ I think आप सब को समझ में आई गया है मैं अपने ले बना रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग साथ भी शेयर किया जाए बहुत आसान है टो इंडियेंट ही है अराम से पीजिये और पंदरा दिन में ही आपको स्क्राइब लगेगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा चानल पसंद आ हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो दूती होदी ज़ले एक नया वीडियो के साथ तक बाल झाल